नमस्कार दोस्तों, आज हम मैपिंग सीरीज में पढ़ेंगे Gulf of Mannar biosphere reserve है। तो ये हमारी एक अच्छी मैपिंग सीरीज चल रही है जो कि मुख्य रूप से फोकस है upsc prelims 2021 के लिए। और जैसा कि आप लोगों को पता है, इसकी पीडीएफ फाइल हमारे TELEGRAM CHANNEL पर आपको मिल जाएगी। TELEGRAM CHANNEL को आप टेलीग्राम में सर्च कर सकते हो study IAS with Dharmendra jakhar name से। और इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं TELEGRAM CHANNEL का लिंक डाल दूंगा। इसके अलावा आप यदि इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, और लाइक और शेयर जरूर करना। आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो सबसे पहले जैसे upsc pre में environment से संबंधित जो मैपिंग आती है, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये आप लगातार upsc pre के क्वेश्चन आपको देखना चाहिए कि किस प्रकार ज्योग्राफी और environment की मैपिंग से जुड़े हुए क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। ये वीडियो आपको किस प्रकार देखने हैं, किस प्रकार आपके काम आ सकते हैं, ये तभी इंपॉर्टेंट होंगे जब आप प्रीवियस ईयर के पेपर देख के चलते हो। और प्रीवियस ईयर के लिए मैं भी अच्छे मतलब, अ, क्वेश्चन को सोल्व करवा रहा हूँ, तो आप वो भी सीरीज प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो जैसे Gulf Of Mannar, तो Gulf Of Mannar आपके सबसे पहले मैपिंग में ये होना चाहिए कि कहाँ पर स्थित है। तो जैसे ये इंडिया का मैप है, यहाँ पे श्रीलंका है, तो श्रीलंका और इंडिया के मध्य Gulf Of Mannar जो खाड़ी है वो स्थित है। और मतलब यही क्या, कहाँ यहीं स्थित है क्या आपका Gulf of Mannar biosphere reserve और नेशनल पार्क। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये एक मेरीन मतलब नेशनल पार्क या बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। मतलब सागरीय जीव जंतु या वनस्पति यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो इस मैप में आप देख सकते हो अन्य जो लोकेशन आपके काम की है, यहाँ पे पाक खाड़ी जो पाक बे है वो भी इंपॉर्टेंट होती है कि भारत और श्रीलंका को कौन सी जलसंधि अलग करती है। अ, यहाँ पे एक तो मन्नार की खाड़ी हो गई और मतलब पाक जलसंधि भी यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। पाक खाड़ी भी यहाँ पे स्थित है, तो ये भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है। यहाँ से आपके मैपिंग का क्वेश्चन आ जाता है। तो थोड़ी सी मैपिंग आपको करनी चाहिए, इस, इस प्रकार मैपिंग करनी चाहिए, ठीक है। यदि आप अगले साल भी एग्जाम दे रहे हो ना, तो अपनी मैपिंग को थोड़ा मजबूत रखना, क्योंकि ये प्री और मेंस दोनों में आपके काम आ जाएगी। प्री में तो क्या होता है कि यहाँ से डायरेक्ट फैक्चुअल और मतलब इस टाइप के क्वेश्चन आ जाएंगे, और मेंस में तब काम आती है जब आप कोई एग्जाम्पल दे रहे हो, कहीं मतलब मैप कर बता रहे हो या केस स्टडी बता रहे हो, तो वहाँ पे मैपिंग के द्वारा भी आप उस चीज़ को प्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। Gulf Of Mannar जो जैवमंडल आरक्षित है वो तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। और इसकी स्थापना 1989 में हुई थी और ये यूनेस्को की जो, अ, मतलब, अ, एम ए बी प्रोग्राम है उसमें 2001 में शामिल किया गया था, ठीक है। ये मतलब मेरीन सेंचुरी और Gulf Of Mannar क्या है, नेशनल पार्क भी यहाँ पे स्थित है, ठीक है। आगे देखते हैं इसकी क्या विशेषताएं, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये स्लाइड इंग्लिश में ज़रूर बनी है, लेकिन हिंदी मीडियम के स्टूडेंट यहाँ पे आप परेशान मत होना, क्योंकि देखो काफ़ी एस्पिरेंट यहाँ पे चैनल पे इंग्लिश मीडियम के भी है, उनकी भी ये डिमांड रहती है कि हमें भी मतलब थोड़ा सा इन लेसन का बेनिफिट मिलना चाहिए, ठीक है। तो आप इस, इस चीज़ को लेकर चिंता मत करो कि ये स्लाइड हिंदी में नहीं है, तो मैं बता रहा हूँ आपको, एक्सप्लेन हिंदी में कर रहा हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि मतलब, अ, क्या इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये भी है कि यार हिंदी मीडियम में जैसे मेरा अनुभव है कि हमें थोड़ा सा इंग्लिश से फेमिलियर होना पड़ेगा, है ना। काफ़ी कमेंट ऐसे थे आज कि सर हिंदी में स्लाइड बनाओ, तो थोड़ी सी इंग्लिश से आप फेमिलियर हो जाओ, क्यों इसकी दो वजह है ना। एक तो upsc के जो प्री और मेंस के क्वेश्चन आते हैं उसमें गूगल अनुवाद से हिंदी अनुवाद होता है ना, तो वो उतना अच्छा अनुवाद नहीं होता, कई बार क्वेश्चन समझ में नहीं आता क्या पूछ रहा है। दूसरी चीज़ ये होती है कि जैसे मेंस के अंदर एक इंग्लिश कंपलसरी का पेपर है, उसको पास करने के लिए भी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट को थोड़ा बहुत पढ़ना पड़ेगा इंग्लिश, तो थोड़ा फेमिलियर होना चाहिए आपको। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर डिटेल है कि जो Gulf of Mannar biosphere reserve है, ठीक है, ये लगभग दस हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ पे 21 आइलैंड द्वीप है यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मतलब एक कोस्टल बफर जोन है, ठीक है। और यहाँ पे काफ़ी एस्चुरी, बीच और ट्रॉपिकल मतलब वनस्पति की, मुख्य वनस्पति की बात की जाए, देखो ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, जैसे tropical dry for dry broadleaf forest है, ठीक है। यहाँ पे कि एक क्वेश्चन आ सकता है कि गल्फ ऑफ मन्नार और इस एरिया में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है, तो वहाँ पे ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। चार मतलब फैक्ट स्टेटमेंट बनाएंगे और उस हिसाब से आपको बताना होगा कि ट्रॉपिकल ड्राई फॉरेस्ट हो गया। इसके अलावा यहाँ पे मतलब काफ़ी ज़्यादा सीवीड जो घास की मतलब हम मान सकते हो, या इनको सागरीय वनस्पति बोल सकते हैं, सागरीय घास बोल सकते हैं, ठीक है, वो यहाँ पे काफ़ी पाई जाती है। कोरल रिफ्स यहाँ पे पाया जाता है। ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है कि भारत के कहाँ कहाँ पे कोरल रिफ्स पाए जाते हैं, कहाँ कहाँ मतलब मैंग्रोव वन पाए जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे मतलब कोरल रिफ भी है। कोरल रिफ आप जानते हो ना, परवाल भित्तियाँ या परवाल के द्वीप यहाँ पे। और ये वैसे भी चर्चा में कि यहाँ के जो कोरल रिफ है ना, काफ़ी ज़्यादा मतलब इनको नुकसान पहुँचा है जलवायु परिवर्तन आदि घटनाओं के कारण। तो यहाँ पे मतलब और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि ये क्लाइमेट चेंज और इकोसिस्टम के बीच में जो रिलेशन है उसका मुद्दा काफ़ी चर्चा में रहता है। इसके अलावा यहाँ पे मैंग्रोव और जो साल्ट मार्शेज है, मतलब आप कह सकते हो दलदली वन टाइप की वनस्पति भी यहाँ पाई जाती है, ठीक है। और यहाँ पे national centre for coastal research एक मतलब इसकी स्थापना की गई है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस में है। अर्थ साइंस के मतलब उसके अंदर आता है कि national centre for coastal research क्या करता है ये, यहाँ पे मतलब एक तरह से एक फील्ड स्टेशन है जो कि रिसर्च करता है किसकी, गल्फ ऑफ मन्नार के जो यहाँ के जो मेरीन क्लाइमेट है या जो भी जीव जंतु जैव विविधता इनकी यहाँ पे जांच करता है। तो ये क्वेश्चन पहले आया था, काफ़ी चर्चा में भी रहा था, upsc pre में भी ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे इस पे मुख्य रूप से जो स्थानीय निवासी है वो भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि यहाँ पे मारा केयर्स, यहाँ की जो लोकल जो कम्युनिटीज़ है ना, जो कि मत्स्य पालन पर डिपेंड करती है ना, वो यहाँ के लोकल निवासी हैं। ये भी क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से फैक्ट। इसके अलावा यहाँ की प्रमुख वनस्पति कौन सी है, देखो प्रमुख रूप से upsc pre में जो क्वेश्चन बनते हैं एनवायरनमेंट की मैपिंग के, उसमें या तो कोई जीव जंतु इंपॉर्टेंट रहेगा या वहाँ की वनस्पति इंपॉर्टेंट रहेगी। तो वनस्पति की मुख्य रूप से अभी हम बात कर चुके हैं पहले वाले पैराग्राफ में। यहाँ पे जैसे सी ग्रास हो गई, सीविड कम्युनिटीज होगी, कोरल रीफ यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कोरल मतलब आप जानते हो ना प्रवाल भित्तियाँ और प्रवाल पारितंत्र यहाँ पे है। इसके अलावा मतलब मैंग्रोव वन भी यहाँ पे है ना, ठीक है, मैंग्रोव वन हो गए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर मतलब दलदली वन और सीविड वगैरह भी यहाँ पे पाए जाते हैं। तो ये यहाँ की प्रमुख वेजिटेशन हो गया।
आगे प्रमुख जीव जंतु बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे यहाँ पे आप इस चित्र में देखना, ठीक है, ये जो जीव है डुंगोंग मतलब इनका नाम दिया गया है और इसको बोलते हैं सी काउ। ये क्वेश्चन upsc pre में आ चुका है और मेरे जहाँ तक मुझे याद है दो बार ये क्वेश्चन upsc pre में आया है कि मतलब डुंगोंग कहाँ पे पाई जाती है, तो ये मन्नार की खाड़ी में पाई जाती है ना स्पेशली। और इसके अलावा कौन से जीव जंतु यहाँ पे, ग्रीन टर्टल भी यहाँ पे पाया जाता है। और भी यहाँ पे मतलब कछुए की और भी प्रजातियाँ हैं ना, वो भी मतलब इंपॉर्टेंट है, लेकिन ग्रीन ग्रीन टर्टल यहाँ पे प्रमुख है। इसके अलावा क्लोन फिश और वेल शार्क और डॉल्फिन भी यहाँ पाई जाती है। एक सी हॉर्स भी देखो यहाँ पे, ये भी पाया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे पर्ल बैंक भी फिशरी भी की जाती है, मतलब पर्ल बैंक यानी जो मोती पालन वगैरह होता है ना, वो भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ये मतलब इस पारितंत्र के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखो आपको मतलब upsc pre के आप क्वेश्चन देखते हो ना, तो एक तो यहाँ से ये क्वेश्चन बना है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जहाँ तक मुझे ध्यान में यहाँ पे मतलब सी हॉर्स वाला भी आ सकता है। देखो क्वेश्चन कैसे बनेगा इसमें कि इसमें आएगा कि मन्नार की खाड़ी में निम्नलिखित में से कौन से जीव पाए जाते हैं या नहीं पाए जाते हैं, उस हिसाब से आपको याद रखना होगा। और या मतलब ऐसा होगा कि कोई मतलब जलीय जीव होंगे तीन स्टेटमेंट में, एक जीव ऐसा होगा जो यहाँ नहीं पाया जाएगा, जो स्थलीय जीव होगा। तो ये विशेष तौर पर भी ध्यान रखना है कि किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर प्रमुख जो नदियाँ भी दी गई है कि जैसे ये इंडिया है और यहाँ पे श्रीलंका है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब एक श्रीलंका की कुछ नदियाँ यहाँ गिरती है, कुछ इंडिया की यहाँ पे नदियाँ गिरती है। तो यहाँ पे दी गई है कि एक तो है मल्लावत्थु ओया, मतलब ये रिवर है श्रीलंका की। और इसके अलावा मतलब and the estuary of Thar Mira Barani, ये मतलब थोड़े से नाम अजीब से हैं। रिवर एंड वेपार रिवर इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, जो कि जैसे ये दो नदियाँ इंडिया की नदी है एक श्रीलंका की, तो नदियाँ भी ध्यान में रखनी चाहिए। कई बार ये पूछा पूछ लिया जाता है कि कौन सी रिवर यहाँ पे गिरती है, कौन सी नहीं गिरती है, ठीक है। ये एस्चुरी यहाँ पे वर्ड आया तो आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि एक तो होता है जैसे कोई नदी आती है, क्या करती है, डेल्टा बनाती है, अपरदन मतलब काफ़ी ज़्यादा मतलब तटीय क्षेत्र पर जमा हो जाता है, तो ये बनता है डेल्टा, ठीक है। कुछ नदियाँ ऐसी होती है जो कि मतलब डेल्टा नहीं बनाती है, एस्चुरी बनाती है। एस्चुरी क्या होती है, जो नदी का जल और सागरी जल आपस में जहाँ मिलते हैं ना, वो रीजन होता है एस्चुरी, यानी यहाँ पर डेल्टा नहीं होता। क्यों नहीं होता डेल्टा? जैसे आपने कभी देखा होगा कि नर्मदा और ताप्ती नदी है ना, नर्मदा और ताप्ती नदी डेल्टा नहीं बनाती है, एस्चुरी बनाती है। क्यों बनाती है? क्योंकि आपको पता हो, जैसे थोड़ा सा बताते हैं, ये इंडिया ठीक है, यहाँ से मतलब नर्मदा और यहाँ से ताप्ती नदी यहाँ पे अरब सागर में आके गिरती है। तो ये क्या करती है, एक मतलब एक तरह से भ्रंश घाटी में बहती है, यानी आप इसको कह सकते हो एक नाली में बहती है, जो फिक्स नाली बनाई हुई है उसमें बहती है, उससे अपरदन नहीं करेगी, है ना। जबकि हिमालय वाली नदियाँ क्या करती है, मतलब अपरदन करके यहाँ पे डेल्टा बनाती है, जबकि ये नदियाँ क्या करती है, भ्रंश घाटी में बहती है और अपरदन करती नहीं है, तो डेल्टा कहाँ से बनाएगी, अपरदन नहीं आएगा, तो क्या बनाती है, एस्चुरी। तो एस्चुरी क्या है, तो एस्चुरी एक ऐसा पारितंत्र है कि जहाँ पर नदी और सागर आपस में, सागर का जल आपस में मिलता है, ठीक है, वहाँ पे एक अलग टाइप का इकोसिस्टम बनेगा, तो उसको बोलते हैं एस्चुरी, ठीक है। ये कई बार चर्चा में रहता है एस्चुरी वर्ड, है ना। तो इस प्रकार ये मतलब छोटा सा हो गया अपना लेसन। छोटे से लेसन में हम डेली बेसिस पर कोशिश करेंगे कि upsc pre में जो क्वेश्चन आए ना उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा लेने की कोशिश करें और किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनको रिवाइज कर सकते हो। एक तो बार बार कहाँ से रिवाइज करोगे, मैं इनकी पीडीएफ फाइल और जो भी ये पीपीटी फाइल बनाता हूँ ना वो अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप लगातार इनको थोड़ा सा रिवाइज कर सकते हो। और क्या कर सकते हो, थोड़ा सा आपके लिए होमवर्क हो गया कि आप है ना मैपिंग जरूर करना। जैसे यहाँ पे Gulf Of Mannar हमने देखा, तो आप कोशिश करना कि इंडिया की इस रीजन में और कौन कौन सी जल संधि है, कौन कौन सी यहाँ पे द्वीप है ना, कौन कौन सी खाड़ियाँ हैं, ये भी आपका होमवर्क हो गया। आप इनको लगातार करते रहोगे तो आपको बेनिफिट प्राप्त होने वाला है। तो इस प्रकार ये लेसन यही समाप्त होता है। लेसन पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.